इस वीडियो में हम जानेंगे नेशनल डिफेंस एकेडमी की ओर से ग्रुप सी की भर्ती अपडेट किया गया है। भर्ती को आप 31 दिसंबर 2022 से आवेदन पोस्ट अप्लाई होना स्टार्ट हो चुका है। ऑनलाइन इस भर्ती को अप्लाई करना है। थोड़ी सी वैकेंसी के बारे में डिटेल्स यहाँ पे हम डिस्कस कर लेते हैं। ग्रुप सी के तहत आपको कई प्रकार की भर्तियां जारी की गई हैं, जिसमें आपको लोअर डिवीजन क्लर्क यानी कि LDC, painter, draughtsman, civil motor driver और कई प्रकार की कुक फायरमैन की वैकेंसी पोस्ट एक्टिवेट किया गया है। 18 से 27 वर्ष की एज मांगी गई है। इसमें किसी भी कैंडिडेट को आवेदन फी पेमेंट नहीं करना पड़ेगा। 10वीं प्लस 12वीं की क्वालिफिकेशन और आईटीआई की क्वालिफिकेशन मांगी गई है। जिस पोस्ट को अप्लाई करना चाहते हैं अपने पोस्ट को चेक करेंगे एंड then यहाँ पे अपने क्वालिफिकेशन को एक बार आपको वेरीफाई करना है कि कौन सी क्वालिफिकेशन मांगी गई है। इसके बाद भर्ती को अप्लाई करना है। सो यहाँ पे हम शॉर्ट डिटेल्स आपको बता रहे हैं, फुल डिटेल्स के लिए आप नोटिफिकेशन को पढ़ सकते हैं। चलिए डायरेक्ट चलते हैं आवेदन पोस्ट अप्लाई करने के प्रोसेस पे। सबसे पहले आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा click here to apply and login, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद लॉगिन करने के लिए यहाँ पे डिटेल्स आपसे मांगा जाएगा। यदि आपने इसमें रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, अपना अकाउंट क्रिएट नहीं किया है, तो सबसे पहले आपको इसमें एक अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा। यहाँ क्रिएट न्यू अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। सबसे पहले इसमें अपने इंफॉर्मेशन को लिखना है। जैसे यहाँ पे आपको अपना फर्स्ट नेम लिखना है। दसवीं के मार्कशीट या सर्टिफिकेट में जिस प्रकार से आपका नाम लिखा रहेगा वही लिखना है। मिडिल नेम है तो यहाँ पे आप लिखेंगे, नहीं तो आप इसे खाली छोड़ देंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको अपने लास्ट नेम को लिखना है। इसके बाद अपने डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर लिखनी है। इसके बाद यहाँ पे ईमेल आईडी लिखनी है। मोबाइल नंबर और आपकी ईमेल आईडी एक्टिवेट होनी चाहिए। जो भी इंफॉर्मेशन या वेरिफिकेशन किया जाएगा आपके ईमेल आईडी और मोबाइल के द्वारा किया जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको पासवर्ड बनाना है। पासवर्ड एक स्ट्रॉन्ग आपको बनाना है जिसमें आप स्पेशल कैरेक्टर, अपर लोअर सभी कैरेक्टर यूज करेंगे। फॉर एग्जांपल के लिए हम आपको यहाँ पे दिखा रहे हैं कुछ इस प्रकार से पासवर्ड आपको क्रिएट करना है। जो पासवर्ड आप यहाँ पे लिखेंगे सेम वही पासवर्ड आपको यहाँ पे लिखना है। इसके बाद आपको अपने जेंडर को सिलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको कैप्चा कोड मिलेगा, आपको इस बॉक्स में लिखना है। यहाँ रजिस्टर्ड लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको अपने ईमेल आईडी की ओटीपी यहाँ पे लिखना है और मोबाइल नंबर की ओटीपी आपको यहाँ पे लिखना है। इसके बाद आपको कैप्चा कोड लिखना है। इसके बाद आपको वेरीफाई ओटीपी के बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही ऊपर आपको एक मैसेज मिलेगा, यहाँ पे वेरिफिकेशन कंप्लीट का आपको ऑप्शन मिलेगा। यहाँ ओके के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपकी अकाउंट क्रिएट हो जाएगी। अब इसके बाद आपको लॉगिन करना है इस वैकेंसी को कंप्लीट सबमिट करने के लिए। लॉगिन करने के लिए यहाँ पे आपको अपने ईमेल आईडी को लिखना है। जो आपने पासवर्ड बनाया है वो पासवर्ड आप यहाँ पे लिखेंगे। बगल में आपको कैप्चा कोड मिलेगा, आपको इस बॉक्स में लिखना है। इसके बाद आपको लॉगिन के बटन पे क्लिक कर लेना है। यहाँ आपको टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करनी है। इसके बाद यहाँ पे आपको I agree and continue to fill online application form के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे वैकेंसी एडवर्टीजमेंट ऑलरेडी सिलेक्ट रहेगा। पोस्ट आपको इसमें सेलेक्ट करना है, आप किस पोस्ट के लिए आवेदन फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं। इसके बाद आपको अपने कैटेगरी को सिलेक्ट करना है, आप कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। एक्स सर्विसमैन अगर आप आते हैं है तो आप सेलेक्ट करिएगा, नहीं तो आप नॉन के ऑप्शन पे सेलेक्ट कीजिए।
आपकी नेशनलिटी ऑलरेडी यहाँ पे इंडियन सेलेक्ट रहेगा। इस पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन मांगी गई है दसवीं, उसके साथ छह महीने की ड्राइविंग लाइसेंस होनी चाहिए। यहाँ पे आपको एज रिलैक्सेशन में छूट चाहिए, जिस भी ऑप्शंस में आप सुटेबल है उस ऑप्शन को यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे, नहीं तो आप इन ऑप्शन को छोड़कर यहाँ नॉन के ऑप्शन पे सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद I agree के बटन पे क्लिक कीजिए, न्यू एप्लीकेशन के ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे आपको मैसेज मिलेगा एप्लीकेशन जनरेटेड सक्सेसफुल, ओके के ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। इसके बाद यहाँ पे आपकी कई सारी इंफॉर्मेशन ऑलरेडी सबमिट रहेगा। इसमें सबमिट करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना नाम लिखना है। सर्टिफिकेट में जिस प्रकार से लिखा रहेगा वही नाम यहाँ पे आप लिखेंगे। इसके बाद यहाँ पे पिता का नाम लिखना है, यहाँ पे माता का नाम लिखना है एंड यहाँ पे आपको अपने रिलीजन को सिलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पे आपकी मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करनी है। इसके बाद आइडेंटिफिकेशन मार्क लिखना है। अगर आपको कोई मार्क नहीं है तो डायरेक्ट इसमें आप नो मार्क भी लिख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे अपना स्टेट सेलेक्ट करना है एंड नीचे आपको अपना फुल एड्रेस लिखना है, जिसमें आपका पिन कोड, स्टेट और डिस्ट्रिक्ट सभी चीज सेलेक्ट कर लेनी है। एड्रेस को लिखने के बाद अगर आप सेम पते पर रहेंगे आप इस चेकबॉक्स पे क्लिक कीजिए। क्लिक करते ही आपका एड्रेस नीचे ऐड हो जाएगा। यदि आप किसी और पते पर रहेंगे तो आप इस चेकबॉक्स को यहाँ से हटा सकते हैं। इसके बाद जिस पते पे आप रहेंगे वो पता यहाँ पे आप ऐड करेंगे, लिखेंगे। यहाँ पे आप अपना कास्ट कैटेगरी लिखना चाहेंगे तो लिख सकते हैं, नहीं तो आप इसे खाली भी छोड़ सकते हैं। यहाँ पे आपको ऊपर बटन मिलेगा सेव का, आपको इस बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको मैसेज मिलेगा डाटा सेव सक्सेसफुल, यहाँ ओके के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको अपने क्वालिफिकेशन को ऐड करनी है। सबसे पहले दसवीं की क्वालिफिकेशन में यहाँ पे रोल नंबर लिखना है। इसके बाद स्कूल या कॉलेज का नाम लिखना है। इसके बाद यहाँ पे अपने स्टेट को सिलेक्ट करना है। यहाँ पे बोर्ड सेलेक्ट करना है, किस बोर्ड से आप क्वालिफिकेशन किए हैं। पासिंग ईयर सेलेक्ट करेंगे, टोटल कितना मार्क है वो लिखना है, मार्क्स है या ग्रेड से है वो आप इसमें सेलेक्ट करेंगे, कितना नंबर आप पाए हैं वो आपको लिखना है। परसेंटेज ऑटोमेटिक यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। यदि आपके क्वालिफिकेशन सिस्टम ग्रेड से है तो आपको इस पर सेलेक्ट करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको ग्रेड सिस्टम लिख लेना है। इसके बाद बारहवीं की क्वालिफिकेशन ऐड के लिए यहाँ पे आपको क्लिक करना है और उसके बाद सेम प्रोसेस आपको करना है। बारहवीं के क्वालिफिकेशन को ऐड करने के बाद एक्स्ट्रा अगर आप और क्वालिफिकेशन ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ प्लस के बटन पे क्लिक करेंगे। जो भी क्वालिफिकेशन इसमें आप ऐड करना चाहते हैं सिलेक्ट करके अपने डिटेल्स को लिख कर आप ऐड कर सकते हैं। वैसे जो क्वालिफिकेशन जिस पोस्ट के लिए मांगी जाती है अगर आप उतना भी क्वालिफिकेशन इसमें ऐड करेंगे तो आपकी फॉर्म सबमिट हो जाएगी। इसमें दो प्रकार की एक्सपीरियंस मांगी गई है, मेंटेनेंस की और ड्राइविंग लाइसेंस की। ऐड के लिए आपको यहाँ पे सबसे पहले अपने इंस्टीट्यूट का नाम लिखना है। इसके बाद आपके एक्सपीरियंस किस प्रकार से प्राप्त हुआ है, गवर्नमेंट या प्राइवेट या नॉन, वो आप सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पे किसके द्वारा आपकी एक्सपीरियंस प्राप्त की गई है वो सेलेक्ट करना है। यहाँ पे एक्सपीरियंस की ईयर सेलेक्ट करनी है। इसके बाद एक्सपीरियंस की मंथ सेलेक्ट करनी है। सेम इसी प्रकार आपको अपने ड्राइविंग लाइसेंस की डिटेल्स को यहाँ पे ऐड करनी है। यहाँ पे आपको अपने एक्सपीरियंस डिटेल्स को ऐड कर लेनी है। ट्रेड एक्सपीरियंस है तो आप इसमें ऐड करेंगे, नहीं तो आप इसे खाली छोड़ सकते हैं। इसके बाद आपको सेव के बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको मैसेज मिलेगा डाटा सेव सक्सेसफुल, यहाँ ओके के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको अपने कास्ट की सर्टिफिकेट की डिटेल्स को ऐड करनी है। सबसे पहले कास्ट सर्टिफिकेट की सीरियल नंबर लिखनी है।
कास्ट सर्टिफिकेट कब बना है वो आपको यहाँ पे डेट सेलेक्ट करना है। किसके द्वारा ये सर्टिफिकेट ऑथराइज की गई है वो आपको लिखना है। यहाँ पे स्टेट सेलेक्ट करना है, यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है। इसके बाद लेफ्ट डेट यानी कि कास्ट सर्टिफिकेट की लास्ट डेट कब है वो आप इसमें मेंशन करेंगे। यदि नहीं है तो आप नो के ऑप्शन पे सिलेक्ट करेंगे एंड यहाँ पे आपको वैलिड डेट सेलेक्ट करनी है। इसके बाद रोजगार एम्प्लॉयमेंट में रजिस्ट्रेशन हुआ है तो आपको यहाँ पे येस करना है एंड यहाँ पे आपको डिटेल्स को ऐड करनी है। यदि आपका रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है तो इसे नो रहने दीजिए एंड यहाँ सेव के बटन पे क्लिक कर लीजिए। क्लिक करते ही ये भी डाटा आपका सक्सेसफुल सेव हो जाएगा। इसके बाद आपको नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने का ऑप्शन मिलेगा। सबसे पहले आपको अपने फोटो को अपलोड करनी है, इसके बाद सिग्नेचर अपलोड करनी है। आईडी प्रूफ में आप अपने आधार कार्ड को यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। दूसरा कोई आईडी सेलेक्ट करना चाहते हैं तो उसे आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, उस आईडी की सीरियल नंबर यहाँ पे लिखेंगे और उसके बाद अपलोड करेंगे चूज फाइल के बटन पे क्लिक करके। इसके बाद टेंथ की सर्टिफिकेट अपलोड करनी है। यहाँ पे टेंथ सर्टिफिकेट की रोल नंबर आपको लिखना है। सभी फाइल जेपीजी में मांगी गई हैं। 50 केबी की साइज फोटो की होनी चाहिए, 25 केबी की साइज सिग्नेचर और 50 केबी की आईडी प्रूफ, 75 केबी की साइज दसवीं की सर्टिफिकेट। अपलोड के लिए यहाँ चूज फाइल के बटन पे क्लिक करना है। जहाँ पे आप अपना डॉक्यूमेंट्स रखें वहां पे जाना है, अपने डॉक्यूमेंट्स को सिलेक्ट करना है। इसके बाद ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपका फोटो यहाँ पे सक्सेसफुल अपलोड हो जाएगा। इसके बाद आपको अपने सिग्नेचर को अपलोड करनी है। सभी डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद सेव के बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपकी डाटा सक्सेसफुल सेव हो जाएगा। इसके बाद आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको डिक्लेरेशन का ऑप्शन मिलेगा, इसे एक्सेप्ट करनी है एंड यहाँ पे आपको प्लेस लिखना है। इसके बाद कैप्चा कोड शो नहीं हो रहा है तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे कैप्चा कोड शो हो जाएगा, इस बॉक्स में आपको लिखना है। इसके बाद प्रीवियस एंड सबमिट के बटन पे क्लिक करना है। जब आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपकी इंफॉर्मेशन डिटेल्स आपको दिखाया जाएगा। आवेदन फॉर्म के किसी भी ऑप्शंस में गलत है तो आपको यहाँ कट के मार्क पे क्लिक करना है। जहाँ पे गलती है आपको वहाँ पे जाना है, अपने आवेदन फॉर्म को चेंजेस कर लेना है। फॉर्म अगर आपका बिल्कुल सही है आपको नीचे यहाँ पे बटन मिलेगा सबमिट का, आपको इस बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे एक मैसेज मिलेगा कि क्या आप सच में सबमिट करना चाहते हैं या सबमिट एप्लीकेशन के बटन पे क्लिक कर लीजिए। क्लिक करते ही आपको मैसेज मिल जाएगा एप्लीकेशन सबमिटेड सक्सेसफुल, यहाँ ओके के बटन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद इस आवेदन फॉर्म को प्रिंट करना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करके प्रिंट कर सकते हैं, चाहे तो आप इसे पीडीएफ में सेव करके रख सकते हैं। सबमिट होने के बाद आपको होम के बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे स्टेटस मिलेगा, आपकी फॉर्म जो है वो सबमिटेड हो चुकी है। यदि आप कोई और पोस्ट के लिए आवेदन फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं, यहाँ न्यू एप्लीकेशन के ऑप्शन पे क्लिक करना है और जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उसे आप यहाँ पे सेलेक्ट करके अप्लाई कर सकते हैं। सो फिलहाल हमने आपको एक पोस्ट के लिए अप्लाई करके दिखा दिया है। अगर आपको किसी और पोस्ट के लिए आवेदन फॉर्म अप्लाई करने में समझ में नहीं आता है तो उस पर हमें आप कमेंट कर सकते हैं इस वीडियो के नीचे, हम उस पर भी आपको बना के दिखा देंगे कैसे फॉर्म को complete step by step submit करना है। सो फिलहाल मैंने आपको यहाँ पे लाइव पूरा प्रोसेस दिखा दिया कि कैसे इस भर्ती को स्टेप बाय स्टेप सबमिट करना है। I hope कि गाइस आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। ये वीडियो पसंद है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। यदि कोई सवाल होता है तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा। चलिए गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद।